नेता विपक्ष बनने के बाद राहुल गांधी का पहला राजनीतिक दौरा हो रहा है प्रधानमंत्री Narendra Modi के गढ़, यानी कि गुजरात में। हम अहमदाबाद में हैं और मेरे पीछे प्रदेश Congress कार्यालय है जो राहुल गांधी के आगमन से पहले एक तरीके से तैयार है और बड़ी संख्या में इस दफ्तर के चारों तरफ पुलिस बल यानी सुरक्षा बल मौजूद हैं। दरअसल ये तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से यहाँ पर पुलिस बंदोबस्त है। जिधर भी आप नजर डालेंगे वहां पर आपको पुलिस वाले नजर आएंगे। अर्धसैनिक बलों की भी यहाँ पर तैनाती है और Congress कार्यालय के चारों तरफ स्वाभाविक तौर पर नेताओं ने राहुल गांधी की तस्वीरें लगाई हैं, लेकिन एक तस्वीर जो लगभग हर बैनर और होर्डिंग में नजर आ रही है वो तस्वीर ये है जिसमें कि राहुल गांधी शंकर भगवान की तस्वीर के साथ नजर आ रहे हैं। ये तस्वीर है दरअसल लोकसभा में नेता विपक्ष के तौर पर राहुल गांधी के पहले भाषण की, जब राहुल ने शंकर जी की ये तस्वीर लोकसभा में दिखाई थी और अपनी बात को रखने की कोशिश की थी। देखिए, आप जिस भी तस्वीर पर, जिस भी होर्डिंग पर नजर डालेंगे आपको राहुल गांधी की यही तस्वीर नजर आएगी। शिव भक्त के तौर पर राहुल गांधी को पहले से Congress प्रोजेक्ट करती रही है और अब ये लोकसभा के अंदर की तस्वीर जिसमें राहुल शंकर जी की तस्वीर दिखा रहे हैं, उसके जरिए एक मैसेज कहीं ना कहीं देने की कवायद Congress पार्टी की। दरअसल इसी तस्वीर को दिखाते हुए राहुल गांधी ने लोकसभा में bjp पर निशाना साधते हुए कहा था कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं वो नफरत और हिंसा की राजनीति करते हैं। इसे bjp ने हिंदुओं का अपमान करार दे दिया और इसी बयान के कारण प्रदेश Congress कार्यालय पर bjp कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और इस दौरान जो है वो Congress के कार्यकर्ता भी आ गए और वो प्रदर्शन जो है वो टकराव में बदल गया। bjp और Congress के कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे पर पत्थरबाजी की और उस मामले में Congress के करीब पांच कार्यकर्ताओं को पुलिस ने हिरासत में लिया हुआ है और राहुल गांधी उन्हीं कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए अहमदाबाद आ रहे हैं। एयरपोर्ट से सीधा राहुल पुलिस थाने जाएंगे जहां पर कि Congress के कार्यकर्ता हिरासत में, और इसके बाद राहुल आएंगे प्रदेश कार्यालय। यहां पर राहुल कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे और इसके अलावा बीते दिनों में गुजरात में अलग-अलग हादसे हुए हैं, चाहे वो मोरबी का पुल हादसा हो या फिर सूरत में आगजनी की घटना हो, इसके अलावा नाव हादसा, इन तमाम हादसों के पीड़ितों से राहुल गांधी मिलेंगे और जाहिर सी बात है इन सबके जरिए सीधी चुनौती Narendra Modi को, bjp को। लोकसभा में राहुल गांधी ने आ, साफ तौर पर यह ऐलान भी किया कि आ, अगले विधानसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन bjp को हराएगी। हालांकि जाहिर सी बात है तब वो भाषण का हिस्सा लगा, लेकिन जिस तरह राहुल अपने पहले दौरे के तहत अहमदाबाद आ रहे हैं, साफ नजर आ रहा है कि किस तरीके की गंभीरता राहुल गांधी की है गुजरात को लेकर के। यहाँ पर Congress के जो कुछ कार्यकर्ता हैं उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि राहुल के आने का संदेश क्या है। लालजी भाई देसाई हैं हमारे साथ, Congress सेवा दल के प्रमुख हैं। लालजी भाई, क्या मैसेज राहुल गांधी देना चाहते हैं अहमदाबाद पहुंचकर?
देखिए, मैं जो मैसेज राहुल जी देना चाहता हूँ वो मैसेज भी दिखाना चाहता हूँ।
राहुल जी पूरी भारत जोड़ो यात्रा से लेकर आपने देखा भारत जोड़ो न्याय यात्रा में, और उसके बाद आपने पूरे संसद में भी देखा होगा कि शिव जी का तस्वीर लेके वो कहते हैं अभय मुद्रा, डरो मत, डराओ मत, डरेंगे तो रोज मरेंगे, हम डरेंगे नहीं और किसी को डराएंगे भी नहीं। संघी डंडा लेकर निकलते हैं, हम झंडा लेकर निकलते हैं। और राहुल जी का ये भी कहना है और हम सब भी कहते हैं, झंडा जोड़ता है और डंडा तोड़ता है। वो डंडा पुलिस का हो या वो डंडा गुंडा का हो, वो डंडा संघी का हो, डंडा डराता है, डंडा तोड़ता है। और झंडा जोड़ता है।
ये संदेश किसके लिए है?
नहीं, संदेश बिल्कुल हम लोग ये कहते हैं, आज के जो शासक हैं, जो तानाशाह हैं, बिना मेजोरिटी के दो सा, दो साइड में उसको क्या कहते हैं, हमारे यहाँ तो घोड़ी बोले जो टाइप का जो लेकर निकलते हैं, बैसाखी लेकर निकले हुए उस तानाशाह के लिए है।
उनके लिए है या आपके अपने कार्यकर्ताओं के लिए है जिनका मनोबल इतना टूट चुका है इतने सालों में कि अब पता नहीं लगता नहीं है कि Congress कब वापसी करेगी। यहाँ पर सत्रह में आप लोग नजदीक आए, बाईस में इतनी बुरी हालत हुई कि लगा कि Congress अब तो फिर से वापस पुराने हाल में चली गई।
देखिए, मैं भी राहुल जी की तरह मैं कहूंगा, मुझे फक्र है और मैं सीना तान के कहूंगा, बत्तीस साल से यहाँ सत्ता नहीं है, फिर भी मेरा Congress का हर कार्यकर्ता जमीन पे लड़ाई लड़ रहा है, पीड़ितों की लड़ाई लड़ रहा है, गुजरात के लोगों के अधिकार की लड़ाई लड़ रहे हैं। अलग बात है, एक तरफ भाजपा मलाई खा रहा है और एक तरफ Congress का कार्यकर्ता जनता की लड़ाई लड़ रहा है। Congress का कार्यकर्ता दिल से बहुत मजबूत। राहुल जी ये कहना है कि बब्बर शेर आप लड़ते रहिएगा, मैं आपके साथ खड़ा हूं। तो राहुल जी हमारे कार्यकर्ता को भी ये संदेश देने आए हैं।
तो राहुल गांधी ने लोकसभा में सीधी चुनौती दे दी प्रधानमंत्री को कि अगले चुनाव में इंडिया गठबंधन आपको हराएगा, तो ये कॉन्फिडेंस का राज क्या है, कहां से हरा देगा?
देखिए, राहुल जी का जो कॉन्फिडेंस है, उन्होंने हमारे में हमारा भी बहुत पावर बढ़ा दिया है। राजकोट में आपने देखा होगा, इकतीस साल के बाद एक घटना होती है, पूरा राजकोट बंद होता है, भाजपा संघी सबको बंद रखना पड़ता है, मजबूर हो जाते हैं। आज गुजरात की जनता, शायद चुनाव का रिजल्ट जो भी आया पिछले साल, पर आज गुजरात की जनता यह उम्मीद रखकर बैठी हुई है कि अब न्याय की उम्मीद सिर्फ Congress से रखते हैं। थोड़ी देर में यहाँ पे पीड़ित परिवार आएंगे, राजकोट के अग्निकांड के पीड़ित परिवार आएंगे, मोरबी में ब्रिज गिरा उसके पीड़ित परिवार आएंगे, बड़ौदा में जो बोट में डूब कर मर गए वो पीड़ित, सभी लोग ये कहते हैं हमें इस शासन से कोई न्याय की उम्मीद नहीं है। राहुल जी आप ही हमारी उम्मीद हो और Congress पार्टी ही हमारी न्याय की उम्मीद है। और यही कर, आप वो नजारा देखिएगा, लगता है कोई यहाँ पर
बड़ी संख्या में लालजी पुलिस बल यहाँ पर तैनात है, क्या इसके आप, आपको इसकी वजह लग रही है?
तीन दिन पहले संघी बजरंगी भाजपी गुंडे आए थे और उन गुंडों ने यहाँ पर जिस प्रकार का एक माहौल बनाया था, शर्म की बात है। लोकतंत्र में हम किसी के कार्यालय को तोड़ने नहीं जाते हैं, हम बात करते हैं, संवाद करते हैं, हम पूरा आर्ग्यू करते हैं, पर ये सीधे डंडे लेकर और बॉटल दारू की, गुजरात में दारूबंदी है और भाजपा के कार्यकर्ता दारू की बोतल में पेट्रोल भर के आते हैं।
तो सीधी चुनौती देने आ रहे हैं राहुल गांधी bjp को, प्रधानमंत्री को, उनके ही गढ़ गुजरात में। और लोकसभा में भी राहुल गांधी ने ये दावा किया कि अगले चुनाव में इंडिया गठबंधन bjp को हराएगा, प्रधानमंत्री को हराएगा गुजरात में। जाहिर सी बात है, आ, क्या ऐसा होगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन ये साफ लग रहा है कि राहुल गांधी अपनी बात को लेकर, अपने दावे को लेकर गंभीर हैं और तभी उन्होंने अपने पहले राजनीतिक दौरे के लिए नेता विपक्ष बनने के बाद गुजरात को चुना है। नजरें रहेंगी कि यहां से राहुल गांधी किस तरह की चुनौती पेश करते हैं प्रधानमंत्री को और किस तरीके से हमला बोलते हैं bjp पर। लेकिन राहुल के आने से पहले साफ तौर पर आक्रामक तेवर में Congress नजर आ रही है और चूंकि ये गुजरात है, यहाँ की सियासत में कहीं ना कहीं हिंदुत्व का रंग देखने को मिलता है, पक्ष में भी विपक्ष में भी, और यही वजह है कि राहुल गांधी का एक हिंदुवादी चेहरा पेश करने की कोशिश शंकर जी की तस्वीर के साथ Congress कर रही है उनके आने से पहले। कैमरा पर्सन मेहरबान के साथ जैनेन्द्र, ABP News, अहमदाबाद।